नमस्ते दोस्तों, आप सभी का value Educator चैनल में स्वागत है, जहां आप सीखते हो स्टॉक मार्केट में निवेश करके आप कैसे पैसे बना सकते हो। तो मेरा नाम है शशांक और आज हम ये वीडियो में डिस्कस करेंगे himadri speciality chemicals का जो क्वार्टर फोर 2020 का रिजल्ट आया था उसके क्या डिटेल्स है, उन्होंने उनका प्रॉफिट कितना पोस्ट किया है, इसके अलावा उनके कैश फ्लोज कैसे उन्होंने पोस्ट किए हैं, या उनके जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स है उनका बेसिकली फिलहाल में क्या स्टेटस है, ये सब के बारे में काफ़ी डिटेल में जानकारी लेंगे। फिलहाल में कंपनी के पास कितना डेट है और उनके मार्जिन्स कितने हैं, या उन्होंने लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में और लास्ट ईयर के कंपैरिजन में कैसे परफॉर्म किया है, इसके बारे में देखेंगे। और बाद में दो दिन के बाद यानी 30 जुलाई को Rain Industries का जो रिजल्ट आने वाला है उसके ऊपर क्या इंपैक्ट आ सकता है या उनका रिजल्ट कैसा आ सकता है या टोटल ये जो एल्यूमिनियम सेक्टर है उसमें क्या इंपैक्ट आ सकता है, इसके बारे में डिटेल में जानकारी लेंगे। तो आप वीडियो जरूर कंप्लीट देखिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको सिर्फ यही चैनल में सारे डिटेल एनालिसिस मिलेंगे। हम फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं या इसके अलावा टेक्निकल एनालिसिस के बारे में भी आपको मैं जानकारी देता हूं। और जो क्वार्टरली रिजल्ट्स होते हैं, जैसे कि हम ये वीडियो में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, ऐसे भी काफी अलग-अलग वीडियोस में हम क्वार्टरली के जो रिजल्ट्स है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो अभी हम रिजल्ट्स के डिटेल्स देखते हैं। उसके पहले मैं आपको बताऊंगा कि मैं बेसिकली मेरा एनालिसिस कैसे करता हूं। तो इसके रिगार्डिंग जो Tijori Fianance ये वेबसाइट है जिसका आप भी यूज कर सकते हो, इसकी जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो ये काफी अच्छी साइट है, इसमें आपको अलग-अलग जो स्क्रीनिंग है, अलग-अलग स्टॉक्स की अलग-अलग पैरामीटर्स डाल के आप उसका यूज कर सकते हो। और इसके अलावा जो फाइनेंशियल्स हो गई या बैलेंस शीट हो गई, कैश फ्लो स्टेटमेंट हो गई, ये आपको पीयर कंपैरिजन करना है, यानी himadri speciality chemicals और Rain Industries को आपको कंपेयर करना है, तो ये भी सारे अलग-अलग फीचर्स जो है आपको Tijori Fianance ये जो वेबसाइट है उस पर मिल जाएंगे। आप इसका यूज कर सकते हो, लिंक जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप himadri speciality chemicals और Rain Industries के कंपैरिजन के डिटेल्स देख सकते हो, यानी फाइनेंशियल जो मैट्रिसेस है उसके अकॉर्डिंगली अलग-अलग यहाँ पे कंपैरिजन किया है, पीई क्या है या उनका 5 साल का रिटर्न ऑन इक्विटी क्या है या रिटर्न ऑन एवरेज असेट्स क्या है, या इसके अलावा कि लास्ट 5 इयर्स में प्रमोटर के शेयर होल्डिंग में क्या चेंज हुआ है, म्यूचुअल फंड के शेयर होल्डिंग में क्या चेंज हुआ है, प्रमोटर की फिलहाल की शेयर होल्डिंग कितना है और प्लेज जो शेयर्स है वो कितने हैं। इसके अलावा आप उनके बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के डिटेल्स देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको अलग-अलग डिटेल मिल जाएंगे, जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में आप देखोगे तो उनके ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस कितना है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना है, या इसके बाद में इंटरेस्ट कितना है, total profit before tax, profit after tax यानी नेट प्रॉफिट, इसके सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। आपको रेशो एनालिसिस करना है तो आपको रेडिली जो सारे रेशोज है उसके डिटेल मिल जाएंगे, जैसे कि current ratio, interest coverage ratio, असेट टर्नओवर रेशो या कैश कन्वर्जन साइकिल, तो ये जो सारे रेशोज है वो आपको डायरेक्टली ये साइट पे इजीली मिल जाएंगे। उसके बाद में आपको प्रॉफिटेबिलिटी रेशो जो है, यानी return on capital employed, return on equity, return on assets, या इसके अलावा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन्स या वैल्यूएशंस के जो रेशोज होते हैं, यानी ईवी बाई ईबीटा या डिविडेंड यील्ड कितना है, तो ऐसे रेशोज भी मिल जाएंगे। क्वार्टरली रेशोज को यदि आपको कंपेयर करना है स्टैंड अलोन और कंसोलिडेटेड बेसिस पे, तो आपको ये टैब में उसके सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप जो सारे क्वार्टरली के रिजल्ट्स है उनको एक साथ कंपेयर कर सकते हो। यदि आपको himadri speciality chemicals के बारे में डिटेल में जानकारी चाहिए होगी तो आप यहाँ पे जो इन्वेस्टर प्रेजेंटेशंस है या जो कॉन्फ्रेंस कॉल्स है आपको वो नॉलेज बेस जो सेक्शन है वहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे आप जाके ये जो प्रेजेंटेशन है उनको रीड कर सकते हो ताकि आपको और डिटेल मिल जाएगी। तो मैं खुद भी Tijori Fianance का यूज करता हूँ, तो आपको ये जो अलग-अलग एनालिसिस के लिए टूल्स लगेंगे वो आपको Tijori Fianance में मिल जाएंगे। पहले हम himadri speciality chemicals के टोटल वॉल्यूम देखते हैं, सारे जो अलग-अलग वो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करते हैं, जैसे कि कोल टार पिच हो गया या इसके अलावा carbon black, S N F, naphthalene, ये तो सारे आप देखोगे तो वॉल्यूम उन्होंने क्वार्टर फोर 2020 में यानी लास्ट क्वार्टर में देखोगे तो 73,423 मैट्रिक टन इतने उन्होंने पोस्ट किए हैं। और आप कंपेयर करोगे प्रीवियस क्वार्टर यानी क्वार्टर थ्री 2020 से, तो वहाँ पे उन्होंने 83,520 इतने वॉल्यूम्स पोस्ट किए थे। तो यहाँ पे आप देखोगे तो लगभग 10,000 मैट्रिक टन के जो वॉल्यूम्स है यहाँ पे उनका रिडक्शन आया है। और ये जो रिजल्ट है वो क्वार्टर फोर का है फाइनेंशियल ईयर का। अब तक यानी क्वार्टर वन का रिजल्ट उन्होंने पोस्ट नहीं किया है। तो यहाँ पे आप देखो तो ऑलरेडी वॉल्यूम में काफी यहाँ पे सिग्निफिकेंट ड्रॉप देखने को मिला है। सिमिलरली आप देखोगे तो जो year on year wise volumes है, आप राइट साइड में देखोगे तो लास्ट ईयर में उन्होंने three lakh sixty three thousand one fifty four metric ton इतने जो वॉल्यूम से उन्होंने पोस्ट किए थे। और ये ईयर में आप देखोगे यानी 2020 में आप देखोगे तो three lakh twenty three thousand three seventy three total उन्होंने मैट्रिक टन में वॉल्यूम पोस्ट किए थे। यानी ईयर ऑन ईयर भी आप देखोगे तो यहाँ पे वॉल्यूम में रिडक्शन आया है। ईयर ऑन ईयर आप देखोगे तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में लगभग 23-24,000 का यहाँ पे रिडक्शन आया है। अभी हम वॉल्यूम के बाद रियलाइजेशन देखते हैं वो वॉल्यूम का, यानी टोटल जो रेवेन्यू मिला है वो प्रोडक्ट बेचने के बाद, यानी वो वॉल्यूम बेचने के बाद, तो पर मैट्रिक टन उसका क्या कॉस्ट है या उससे कितना रेवेन्यू आया है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो क्वार्टर वन 2020 में उनके टोटल वॉल्यूम्स 80,167 के थे और जो रेवेन्यू करोड़ में आया है वो 524 करोड़ का था। तो आप यदि टोटल करोड़ यानी 524 डिवाइडेड बाय 80,167 करोगे तो आपको पर मैट्रिक टन का वॉल्यूम मिल जाएगा जो 65,364 रुपीस का है। और वही आप क्वार्टर फोर में देखोगे तो टोटल जो वॉल्यूम्स है वो ऑलरेडी उनके जो वॉल्यूम्स है वो रिड्यूस हो चुके हैं 73,424 टोटल मैट्रिक टन इतने वॉल्यूम्स है। और रेवेन्यू आप देखोगे तो रेवेन्यू भी काफी डिक्रीज हुआ है, यानी 364 करोड़ का ही रेवेन्यू उनको मिला है। तो आप पर मैट्रिक टन कैलकुलेट करोगे 364 डिवाइडेड बाय टोटल वॉल्यूम यानी 73,424 से तो आपको पर मैट्रिक टन का रेवेन्यू मिलेगा 49,575 जो क्वार्टर वन में 65,000 के करीब था और क्वार्टर थ्री में आप देखोगे तो 51,000 के करीब था। तो यहाँ पे आप देखोगे तो दो चीजें हुई है, वॉल्यूम तो डिक्रीज हुआ ही है और उसके अलावा जो रियलाइजेशन है या पर मैट्रिक टन का जो टोटल उनका रियलाइजेशन है वो वॉल्यूम के लिए वो भी आप देखोगे तो वो भी डिक्रीज हुआ है और इसीलिए उनका जो टोटल फाइनल रेवेन्यू है इसमें आप देखो तो काफी सिग्निफिकेंट इंपैक्ट आया है। इसके बाद में अभी हम जो डेवलपमेंट्स हुए हैं ये क्वार्टर में उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो himadri speciality chemicals के बारे में मैंने पहले भी काफी वीडियोस बनाए हैं, एक डिटेल वीडियो मैंने बनाया है, उनके पूरे बिजनेस मॉडल के मैंने उसके बारे में डिटेल्स दिए हैं, तो आप वो पहले देख सकते हो। उसके बाद में कुछ क्वार्टरली के रिजल्ट्स है उसके बारे में मैंने डिस्कशन किया है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो उनका जो स्पेशलिटी कार्बन ब्लैक का कैपेसिटी था जो वो बिल्ड कर रहे थे वो क्वार्टर फोर 2020 से यानी लास्ट क्वार्टर से ऑपरेशनल हुआ है। और इसकी जो टोटल आप साइज देखोगे, ये जो capex है उसका, वो total 60,000 matric ton per annum इतना इसका कैपेसिटी था। और आप देखोगे तो himadri speciality chemicals India में टोटल थर्ड रैंक पे है कार्बन ब्लैक की कैपेसिटी के लिए। तो कार्बन ब्लैक बेसिकली आप देखोगे तो टायर मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए ये एक रॉ मटेरियल है और उसमें आप देखो तो उनका जो करंट का जो capex है वो फिलहाल में कंप्लीट हो चुका है। पर जो himadri speciality chemicals ने स्पेशलिटी टाइप का जो कार्बन ब्लैक है उसका उन्होंने ये जो प्लांट लगाया है उसके आप एप्लीकेशन देखोगे नॉन रबर साइड में, तो जैसे कि प्लास्टिक इंडस्ट्रीज हो गया, फाइबर, वायर, केबल, ऐसे अलग-अलग उनके एप्लीकेशन हो जाते हैं। और ये जो प्लांट है उनका ऑलरेडी कमीशन हो चुका है, यानी शुरू हो चुका है जो वेस्ट बंगाल में है। इसके बाद में आप देखोगे तो उनका और एक capex शुरू था एडवांस कार्बन मटेरियल्स के लिए। टोटल जो कैपेसिटी था वो 20,000 मैट्रिक टन पर एनम इतना नया कैपेसिटी लगाने वाले थे। और ये जो पर्टिकुलरली एडवांस कार्बन मटेरियल आप देखोगे तो वो हाई टेक्नोलॉजी मटेरियल है और वो लिथियम आयन बेस्ड जो बैटरीज है उसमें यूज किया जाता है। तो ये जो capex है कंपनी ने करंटली होल्ड किया है, क्योंकि आपको पता है कि कोविड के बाद में बहुत डिसरप्शन हो गया है ये जो कार्बन सेक्टर है उसमें स्पेसिफिकली, क्योंकि जो डिमांड है आप देखोगे तो काफी कम हो गई है डिमांड और इसीलिए इमीडिएटली उनके बैलेंस शीट पे इंपैक्ट आ गया है, जिसके डिटेल्स हम बाद में देखेंगे। पर उनका जो सेकेंड capex था उन्होंने वो स्टॉप किया है क्योंकि बैलेंस शीट में काफी स्ट्रेस है और आप देखो तो ओवरऑल बिजनेस में भी काफी स्ट्रेस है। उसके बाद आप टोटल डेट देखोगे तो himadri speciality chemicals का 2014 में 1118 करोड़ का डेट था, जो 2020 मार्च में आप देखोगे तो वो सिर्फ 463 करोड़ का है। लास्ट ईयर के कंपैरिजन में आप देखोगे तो 30 करोड़ का जो डेट है वो उन्होंने इंक्रीज किया है या थोड़ा यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। लॉन्ग टर्म की बोरोइंग्स आप देखोगे, पर लॉन्ग टर्म की borrowings compare to last year यानी मार्च 2019 से आप कंपेयर करोगे तो 233 करोड़ का था मार्च 2019 में, जो मार्च 2020 में यानी ये ईयर में 188 करोड़ का हुआ है।
और दिसंबर यानी लास्ट क्वार्टर से भी आप कंपेयर करोगे, दिसंबर 2019 में 200 करोड़ का था, जो मार्च 2020 में 188 करोड़ का हुआ है, यानी लगभग यहाँ पे 12 करोड़ का रिडक्शन आया है। आप लास्ट ईयर के कंपैरिजन में देखोगे तो यहाँ पे लगभग 50 करोड़ का रिडक्शन आया है टोटल उनके लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में। नेट डेट टू इक्विटी आप देखोगे तो नेट डेट टू इक्विटी 2016 में 0.87 टाइम्स था, जो मार्च 2019 में यानी लास्ट ईयर में 0.26 टाइम्स हुआ और फिलहाल में भी वो उसके आसपास ही आप देखोगे तो 0.28 टाइम्स है। और ये जो डेट टू इक्विटी है वो एक स्टेबल लेवल पर है। अभी हम देखते हैं कि क्वार्टर फोर के पर्टिकुलरली रेवेन्यू, ई बीटा और पैट क्या है। तो रेवेन्यू आप देखोगे तो क्वार्टर फोर 2019 यानी लास्ट ईयर के कंपैरिजन में आप देखोगे तो लास्ट ईयर में टोटल revenues 583 करोड़ के थे, जो फिलहाल में आप देखोगे तो 364 करोड़ के है, यानी काफी यहाँ पे रिडक्शन आया है। सिमिलरली लास्ट क्वार्टर से आप कंपेयर करोगे क्वार्टर थ्री 2020 से यानी दिसंबर के क्वार्टर से, तो यहाँ पे उन्होंने 428 करोड़ के जो revenues है वो पोस्ट किए थे और फिलहाल में आप देखोगे तो वो 364 करोड़ के है। इसके बाद में आप ई बीटा देखोगे यानी earning before interest tax depreciation और अमोर्टाइजेशन यानी ऑपरेशनल लेवल का उनका आप प्रॉफिट देखोगे तो लास्ट ईयर में क्वार्टर फोर नाइनटीन में वो 123 करोड़ का था, जो क्वार्टर फोर में 48 करोड़ का हुआ है और क्वार्टर थ्री में वो 35 करोड़ का था। पर आप पैट देखोगे यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो यहाँ पे उन्होंने एक्चुअल में लॉस पोस्ट किया है क्वार्टर फोर में 62 करोड़ का उन्होंने लॉस पोस्ट किया है। क्वार्टर फोर में वो 71 करोड़ का था और क्वार्टर थ्री में आप देखोगे तो वो 17 करोड़ का था। तो इसके रिगार्डिंग आप देखोगे तो उन्होंने नीचे एक नोट दिया है, छोटे काफी उन्होंने जो वर्डिंग्स है वो यूज किए हैं यानी साइज। तो यहाँ पे आप देखो तो exceptional loss of 128 crore the company has made the investment in equity shares and given loans and advances to its wholly owned subsidiary AAT Global Limited Hong Kong. AAT in turn invested equity shares and had given loans and advances to its subsidiary. तो यहाँ पे क्या हुआ है, ये बेसिकली AAT लिमिटेड ये जो सब्सिडरी है himadri speciality chemicals की, उसके बाद में जो AAT ये जो सब्सिडरी है उसने और एक सब्सिडरी क्रिएट की है और उनको कुछ लोन्स दिए थे और उसकी जो वैल्यू है आप यहाँ पे देख सकते हो। और ये जो नेक्स्ट स्टेप डाउन सब्सिडरी है जिसका आप नाम देखोगे तो S D H C I L, उसका फुल फॉर्म भी आप यहाँ पे देख सकते हो, जो चाइना बेस्ड एक सब्सिडरी है। उसके बाद में उन्होंने लिखा है कि shortfall in the business performance of both AAT and S D H C I L, यानी ये जो दोनों सब्सिडरीज है उनका जो बिजनेस परफॉर्मेंस है वो इतना ठीक नहीं रहा, Compared with the budgets and further changes in the technology और उसके क्या रीजंस है? टेक्नोलॉजी मार्केट और economic environment have adverse impact on the value of the investments and recoverability of loans and advances given. तो उन्होंने जो जो अलग अलग लोन्स दिए हैं और जो एडवांसेस दिए थे उनके सब्सिडरीज को, जिनका नाम है ए ए टी और S D H C I L तो यहाँ पे आप देखो तो आगे कंपनी ये मेंशन करती है कि the company's investment in equity shares and loans and advances given to A A T amounting to total 128 crore have been fully provided for. तो यहाँ पे आप देखोगे तो जो भी उन्होंने लोन्स दिए थे 128 करोड़ के, उन्होंने उसका पूरा प्रोविजंस कर लिया है। यानी कंपनी को ये लग रहा है कि उन्होंने जो लोन्स दिए हैं वो रिकवर होना इम्पॉसिबल है, इसीलिए उन्होंने ऑलरेडी जो लॉस है वो 128 करोड़ का लिया है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो इसीलिए उनका जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है उस पर इम्पैक्ट आया है और उन्होंने स्टैंड अलोन लेवल पे एक लॉस पोस्ट किया है जो टोटल 62 करोड़ का है। अभी हम उसके बाद में कंप्लीट जो फाइनेंशियल ईयर 2020 है उसके डिटेल्स देखते हैं। तो यहाँ पे आप देखो तो क्वार्टर वन 2020 में 128 करोड़ का प्रॉफिट यानी ईबीटा लेवल का प्रॉफिट उन्होंने पोस्ट किया था। क्वार्टर टू में 94, क्वार्टर थ्री में आप देखो तो मेजर इंपैक्ट आया और उन्होंने 35 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट किया। बाद में आप देखोगे तो उसमें उन्होंने 39 करोड़ का इन्वेंटरी का राइट डाउन लिया था या उन्होंने लॉस लिया था क्वार्टर थ्री में। तो यहाँ पे क्या हो जाता है कि सपोज उनके जो रॉ मटेरियल की प्राइस है वो इतनी गिरती नहीं है, पर कंपेयर टू उनकी जो फाइनल प्रोडक्ट की कॉस्ट है वो काफ़ी गिर जाती है। तो यहाँ पे उनको इन्वेंटरी का लॉस लेना पड़ता है और यही आप देखोगे तो उन्होंने 39 करोड़ का लिया है। क्वार्टर फोर में आप देखोगे तो टोटल उनका जो ईबीटा का प्रॉफिट है वो उन्होंने 48 करोड़ का पोस्ट किया है और जो इन्वेंटरी का राइट डाउन है वो उन्होंने 5 करोड़ का लिया है। और टोटल आप करोगे तो नॉर्मलाइज जो ईबीटा है वो 342 करोड़ का आ जाता है और जो एक्चुअल में विदाउट एनी एडजस्टमेंट जो रिपोर्टेड ईबीटा है कंप्लीट ईयर 2020 फाइनेंशियल ईयर का वो 298 करोड़ का है। राइट साइड में आप पैट के डिटेल्स देख सकते हो यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के डिटेल्स। तो जो पीबीटी है 2020 का वो 241 करोड़ का है और यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको मेंशन किया पहले कि टोटल उन्होंने 128 करोड़ का राइट डाउन लिया है या राइट ऑफ लिया है या जो प्रोविजंस किया है उनके चाइना के ऑपरेशंस के लिए। तो इससे आप देखोगे तो टोटल जो पैट बच जाता है टोटल ईयर का वो 125 करोड़ का है। यानी यहाँ पे एक सिग्निफिकेंट आप देखोगे तो एक इम्पैक्ट आया है बिजनेस में। और इसका आप एक रीजन देखोगे तो कोविड के पहले भी ये जो कंप्लीट इंडस्ट्री है बेसिकली himadri speciality chemicals के जो कोल टार पिच ये जो सेगमेंट है वो एल्यूमिनियम प्रोड्यूस करने के लिए जो इलेक्ट्रोड्स लगते हैं वो मैन्युफैक्चरिंग के लिए जाता है। तो ऑलरेडी ये जो इंडस्ट्री है उसमें काफ़ी स्ट्रेस था और इसके बाद में आप देखो तो फिर कोविड हो गया, लॉकडाउन आ गया और इसीलिए उनका जो बिजनेस है वो काफ़ी आप देखो तो अफेक्ट हो चुका है। अभी हम देखते हैं कि स्टैंड अलोन लेवल का प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट क्या है और मैं बाद में आपको Rain Industries में इसका क्या इंपैक्ट हो सकता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे।
और मैं फिर से आपको ये बताता हूँ कि ये जो रिजल्ट्स है वो सिर्फ क्वार्टर फोर 2020 के रिजल्ट्स है, यानी लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स है, क्वार्टर वन 2021 के रिजल्ट्स अब तक आए नहीं है। और फिर भी आप देखोगे तो बहुत एक मेजर इंपैक्ट आया है। तो आप सोच सकते हो कि क्वार्टर वन 2020 में कितना इंपैक्ट आ सकता है उनके बिजनेस में। तो यहाँ पे क्वार्टर फोर में आप देखोगे तो जो उनके टोटल revenues from operations है वो लास्ट क्वार्टर से यानी लास्ट ईयर से आप कंपेयर करोगे तो 38% का डिक्लाइन आया है यहाँ पर। क्वार्टर ऑन क्वार्टर आप देखो तो 15% का डिक्लाइन है। रिपोर्टेड ईबीटा यानी जो एक्चुअल ईबीटा आप देखोगे तो उन्होंने 48 करोड़ का ईबीटा पोस्ट किया है कंपेयर टू 123 करोड़ का, जहां पे 61% का आप देखोगे तो डिक्लाइन है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखोगे तो यहाँ पे इंक्रीज हुआ है एक्चुअली 38% का। बाद में उन्होंने राइट ऑफ को एडजस्टमेंट करके नॉर्मलाइज ईबीटा लिखा है जो 53 करोड़ का है। और बाद में आप देखोगे तो उन्होंने डिप्रिसिएशन लिया है 12 करोड़ का, क्योंकि यहाँ पे उनका नया प्लान शुरू हुआ है। और बाद में ईबिट आप देखोगे यानी अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट और टैक्स, वो उन्होंने सिर्फ 18 करोड़ का पोस्ट किया है। यानी ईयर ऑन ईयर आप देखोगे तो 85% का यहाँ पे रिडक्शन है। यानी मेजर उन्होंने आप देखोगे तो एक रिडक्शन पोस्ट किया है या डिक्लाइन पोस्ट किया है उनके टोटल प्रॉफिट्स में। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर आप देखोगे तो यहाँ पे 39% का डिक्लाइन है। लास्ट क्वार्टर में ईबिट 29 करोड़ का था। और आप प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखोगे तो यहाँ पे एक्चुअल में उनको लॉस हुआ है, क्योंकि जो एक्सेप्शनल आइटम आप देखोगे यानी टोटल जो लॉस है वो 128 करोड़ का राइट ऑफ है। तो इसके बाद में आप देखोगे तो 124 करोड़ का उन्होंने लॉस पोस्ट किया है। लास्ट क्वार्टर में उन्होंने 104 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट किया था, यानी लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में 2019 में। और क्वार्टर थ्री में उन्होंने 18 करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट किया था, यानी दिसंबर के क्वार्टर में। तो यहाँ पे आप देखोगे तो जो बिजनेस है यहाँ पे क्लियरली हमें इम्पैक्ट दिखाई दे रहा है। और पैट आप देखोगे तो बाद में उन्होंने 62 करोड़ का पैट में यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में यहाँ पे उन्होंने लॉस पोस्ट किया है, जो लास्ट ईयर में प्रॉफिट था और लास्ट क्वार्टर में भी प्रॉफिट था। तो यहाँ पे आप देखोगे तो himadri speciality chemicals का लॉन्ग टर्म का जो डेट है वह काफ़ी कम है और डेट टू इक्विटी भी हमने पहले जैसे कि देखा कि वो सिर्फ 0.28% का है। तो जब भी himadri speciality chemicals का डेट इतना कम है और फिर भी उनको इतना ज़्यादा इंपैक्ट आया है तो आप कंपेयर कर सकते हो कि Rain Industries में कितना इंपैक्ट आएगा। यानी लास्ट क्वार्टर का जो रिजल्ट आया था Rain Industries का, Rain Industries calendar year follow करती है, himadri speciality chemicals Indian business है, इसलिए फाइनेंशियल ईयर वो फॉलो करता है। पर क्वार्टर वन 2020 यानी कैलेंडर ईयर का जो Rain Industries का लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट आया था उसमें आप देखोगे तो तभी मैंने आपको बताया था कि मुझे ये एक्सपेक्टेड है कि नेक्स्ट जो क्वार्टर होगा वो इतना अच्छा क्वार्टर नहीं होगा, मे बी वो लॉस भी पोस्ट कर सकते हैं। और इसीलिए मैंने मेरा जो होल्डिंग है Rain Industries का उसमें काफ़ी मैंने रिडक्शन कर दिया है, क्योंकि यहाँ पर कोविड के बाद में जो सिचुएशन है वो उसमें काफ़ी चेंजेस हुआ है और आपको सिचुएशन के अकॉर्डिंगली आपका जो पोर्टफोलियो है उसमें कुछ स्विच करना होता है। और मैंने ये जो Rain Industries है, मेरा एवरेज लगभग 95 टू 100 का था और उसके बाद में मैंने जब भी जो स्टॉक है वो फिफ्टी रुपीज़ के आसपास गया था, तभी भी मैंने एक पोजीशन लिया था वहाँ पर। और कुछ दिनों पहले मेरा ये जो पोजीशन था उसमें मैंने स्क्वायर ऑफ भी किया है और इसके जो डिटेल्स है मैंने Twitter पे भी आपके साथ ये जो डिटेल्स है वो शेयर किए थे। तो यहाँ पे मेरा जो Rain Industries का होल्डिंग फिलहाल में है वो मैंने काफ़ी रिड्यूस कर लिया है। मैं भी यहाँ पे Rain Industries फिर से फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ के आसपास जाता है तो यहाँ पे मैं मेरा नया बाइंग करूँगा। पर मैं फिलहाल में मेरा जो टोटल पोजीशन है पोर्टफोलियो का वो काफ़ी कम हुआ है और इसीलिए मेरा जो पोर्टफोलियो और बाकी जो क्लाइंट्स का पोर्टफोलियो उसमें काफ़ी एक पॉजिटिव इंपैक्ट आया है। हमारा फिलहाल में पोर्टफोलियो 20 परसेंट टू 50 परसेंट के ये रेंज में पॉजिटिव है फिलहाल में। तो मैंने बेसिकली काफ़ी स्विचिंग किया था मेरे पोर्टफोलियो में और बाकी क्लाइंट्स के पोर्टफोलियो में, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली ये नज़र आ रहा है या ये दिखाई दे रहा है कि ये जो बिजनेसेस है इसमें कुछ समय तक के लिए इशू आ सकता है और इसीलिए टाइम बिंग के लिए मैंने ये जो स्टॉक है उसमें से काफ़ी मेरा पोर्शन जो था मेजर पोर्शन उसमें मैंने एग्जिट ले लिया है। और बाकी आगे देखते हैं कि एक दो क्वार्टर में कैसे बेसिकली बिजनेस का डेवलपमेंट होता है और सपोज स्टॉक काफ़ी गिर जाता है Rain Industries का, तो मैं यहाँ पे आगे जाके नया पोजीशन क्रिएट कर सकता हूँ। फिलहाल में मेरा himadri speciality chemicals में कोई भी पोजीशन नहीं है। तो अभी हम कैश फ्लोज के डिटेल देख लेते हैं। तो कैश फ्लो में आप देखोगे तो यहाँ पर भी काफ़ी एक सिग्निफिकेंट इंपैक्ट आपको दिखाई देगा। आप स्टैंड अलोन देख सकते हो या कंसोलिडेटेड देख सकते हो, लगभग जो फिगर्स है आपको सेम ही नजर आएंगे। तो यहाँ पे आप total cash generated from operations देखोगे तो 316 टोटल करोड़ के हैं मार्च 2020 में, जो 19 में आप देखोगे तो 566 करोड़ के थे। इसके बाद में जो टैक्सेस है उनको एडजस्ट करने के बाद नेट कैश आप देखोगे ऑपरेटिंग एक्टिविटीज से तो वो 2020 मार्च में वो 282 करोड़ का था और मार्च 2019 में वो 471 करोड़ का था। और capex में आप देखोगे तो उन्होंने ये साल में 247 करोड़ के capex किए हैं और लास्ट ईयर में उन्होंने 203 करोड़ के capex किए थे। तो यदि आपको फ्री कैश फ्लोज कैलकुलेट करने हैं यहाँ पर तो आप टोटल ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के जो कैश है 282 2020 के लिए और उसमें से आप माइनस टू फोर्टी सेवन करोगे तो लगभग आपको 30 करोड़ का, 25-30 करोड़ का फ्री कैश फ्लोज मिल जाएगा। और यही आप लास्ट ईयर में कंपेयर करोगे यानी 471 माइनस 203 तो लगभग आपको 270 करोड़ का फ्री कैश मिल जाएगा। यानी यहाँ पर आप देखोगे तो जो फ्री कैश कंपनी ने जनरेट किया है यहाँ पे एक सिग्निफिकेंट इंपैक्ट आया है। लास्ट ईयर में उन्होंने लगभग 270 करोड़ फ्री कैश जनरेट किया था, जो ये ईयर में सिर्फ 30 करोड़ का आप देखोगे तो उन्होंने फ्री कैश जनरेट किया है। और इसीलिए आप देखोगे तो ये बिजनेस के लिए काफी निगेटिव है। अभी हम देखते हैं कि himadri speciality chemicals के जो एमडी और सीईओ है जिनका नाम है अनुराग चौधरी, उन्होंने क्या कमेंट किया है ये उनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स के बारे में। और फिर से आप देखोगे तो ये एक क्वार्टर फोर का रिजल्ट है, क्वार्टर वन में, में भी ये जो रिजल्ट है उसमें और इम्पैक्ट आ जाएगा, क्योंकि आप देखो तो एक्चुअल जो लॉकडाउन है वो मार्च के बाद आया था और मार्च में लगभग सिर्फ 10 से 15 दिन का ही यहाँ पर इम्पैक्ट आया था। तो यहाँ पे आप देखो तो उन्होंने लिखा है कि एफ वाई ट्वेंटी यानी financial year twenty was challenging year for Himadri In spite of tough times we able to deliver the good volume. तो यहाँ पे वॉल्यूम्स आप देखोगे तो फिर भी उन्होंने मेंटेन किए है, पर इशू मेजरली ये है कि जो रियलाइजेशन है जो हमने पहले डिस्कस किए उसमें काफ़ी इंपैक्ट आ गया है पर टन के रियलाइजेशन, यानी total revenue divided by total volume. और उसके बाद में उन्होंने लिखा है कि जो क्वार्टर फोर का सिचुएशन है उसके वजह से जो वॉल्यूम था उसमें काफ़ी डिप आया है और जो टोटल ओवरऑल डिमांड है वो भी काफ़ी स्लगिश है। और उसके बाद में वो लिखते हैं कि जो टायर और ग्राफाइट इंडस्ट्री है उसमें भी कोविड नाइनटीन का काफ़ी सिग्निफिकेंट इंपैक्ट आया है। उसके बाद में आप सेकंड पैराग्राफ में देखोगे तो उन्होंने लिखा है कि lockdown announced by government in last week of March to played its role and adversely impacted our operation and business performance quarter four. और उसके बाद में आप इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट देखोगे तो going ahead this shall have significant bearing on our quarter one performance. इसका मतलब यह है कि जो क्वार्टर वन आएगा 2021 फाइनेंशियल ईयर का, उसमें हमें और ज़्यादा इंपैक्ट देखने को मिल सकता है, प्रॉफिट काफ़ी मे बी कम हो जाएगा या himadri speciality chemicals लॉस भी पोस्ट कर सकता है। इसीलिए मुझे ये लग रहा है कि ये जो ओवरऑल कार्बन का सेगमेंट है, यानी आप Rain Industries देखो, himadri speciality chemicals देखो, या इसके अलावा आप ग्राफाइट इलेक्ट्रोड्स की जो कंपनीज है, बेसिकली ग्राफाइट इंडिया या एचईजी, इन सब के बिजनेस में कुछ इंपैक्ट आएगा और इसीलिए फिलहाल में मेरा जो पोजीशन है वो मैंने काफी कम किया है। तो आपको क्या लगता है कि Rain Industries का जो नेक्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट आने वाला है जो थर्टी जुलाई को है, उसके बारे में आपके क्या एक्सपेक्टेशन है? क्या आप प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर रहे हो या आपको लगता है कि यहाँ पे वो कुछ लॉस पोस्ट कर सकते हैं, या क्या नंबर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो? इसके रिगार्डिंग आपका जो ओपिनियन होगा आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बता सकते हो। या इसके अलावा यदि आपको कोई एक दूसरे स्टॉक के बारे में काफी डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए होगी तो आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बता सकते हो। ये जो स्टॉक है उसके ऊपर मैं मेरा जो ओपिनियन है वो आपके साथ शेयर करूंगा कीजिए, ताकि ऐसे जो वीडियोज है वो आप आगे जाके भी देख सकते हो। और ये वीडियो आप आपके फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये जो वीडियो में मैंने अलग-अलग डिटेल शेयर की है उससे काफ़ी बेनिफिट मिल जाएगा।